नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में भारत में हर साल हजारों लोग सांपों के काटने से मारे जाते हैं हालांकि सभी सांप भी सहले नहीं होते हैं लेकिन जिने सांपों के बारे में जानकारी नहीं है वो इन सापों को देखते ही होस गमा देते हैं या फिर उन्हें मारने दोड़ पड़ते हैं चलिए आज हम आपको बताते हैं भारत के पांच सापों के बारे में जिनका जहर किसी आम इनसान को पल भर में मार सकता है किंग कोबरा भारत ही नई दुनिया भर में किंग कोबरा को सबसे खतरनाक साप माना जाता है ये दूसरे सापों से काफी लंबा होता है इसकी लंबाई करीब 15 फिट तक हो सकती है ये नमी वाली जगहों दल्दर और बास के पेड़ों में रहना पसंद करते हैं एक करनाटा केरल असम बंगाल में पाये जाते हैं इंडियन कोबरा भारत में इंडियन कोबरा को नाक के नाम से जाना जाता है ये भारत का सबसे खतरनाक और हिंसक माना जाता है ये साप ज़्यादा तर गाउं जंगलों या फिन नदियों के खिनारे पाया जाता है इसके काटने से हर साल और सुतन बारह हजार से तेरह हजार लोगों की मौत हो जाती है इंडियन कोबरा इंडियन क्रेट भारत में इंडियन क्रेट दूसरा सबसे जहरीला साप है इसके डसने पर एक बार इतना जहर निकलता है इस पांच दर्जन लोगों की जान जा सकती है इंडियन क्रेट की वज़े से हर साल और उस्तन 8000 लोगों की मौत हो जाती है इंडियन क्रेट रसल वाइपर रसल वाइपर को भारत के गर्म राजियों में ज़्यादा पाया जाता है ये बेहत गुसेल और बिजली की रफ्तार से अटेक करने वाला साप है हालांकि इसे इंडियन क्रेट से ज्यादा जरीला नहीं है लेकिन हर साल भी सज़ार लोगों को अपना सिकार बना लेता है रसल वाइपर इंडियन ग्रीन पिट वाइपर इसे भारत में बंपू वाइपर कहा जाता है इंडियन ग्रीन पिट वाइपर साप पेडों पर रहते हैं वैसे तो ये मेढग दूसरे छोटे साप कीड़े खाते हैं लेकिन इने छेडने या खत्रा मासूस होने पर इंसानों को भी सिकार बना लेते हैं ये साप ज्यादा तर भारत के पच्चमी छेतरों में पाये जाते हैं दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद